हाँ तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कि अगर आप अपने Instagram की जो आईडी है उसे भूल गए हो, मतलब कि आप उसके यूज़र नेम, फ़ोन नंबर या फिर उसकी जो password है सब कुछ भूल गए हो, तब जाकर भी आप अपने Instagram को कैसे अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो, ये कंप्लीटली आप जानने वाले हो। यहाँ पर जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँ कि जैसे आप अपने Instagram को ओपन करते हो तो यहाँ पर जो लॉगिन का डिटेल्स आपसे खोजा जाता है ना, जो कि यहाँ पर देख पा रहे हो फ़ोन नंबर है, email I D and user name है, मतलब इनमें से सब कुछ अगर आप भूल गए हो, बाकी यूज़र नेम तो मिल ही जाता है किसी के भी इंस्टा अकाउंट में आप अपने सर्च करोगे यहाँ पर मिल जाता है, बट यहाँ पर अगर आप password bhul gaye हो, ईमेल याद नहीं है, फ़ोन नंबर याद नहीं है, तब जाकर भी आप कैसे निकाल सकते हो अपने Instagram की सारी डिटेल्स को एंड कैसे लॉगिन कर सकते हो अपने Instagram की। तो देखो यहाँ पर जो भी आपको थोड़ा बहुत भी याद है अपनी जो यूज़र आईडी है उससे अगर आपको याद नहीं है तो पहले तो किसी भी Instagram मतलब किसी को ओपन करना है नहीं, यहाँ पर अपने यूज़र आईडी को सर्च करके देखना, जो मिल जाता है आपको यूज़र आईडी तो यहाँ पर आप सिंपली उसे लिखोगे, ठीक है। अगर नहीं भी मिलता है तब भी काम चल जाएगा, देखते रहो यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर जैसे कि मुझे थोड़ा बहुत याद है तो यूज़र आईडी मैंने यहाँ पर सिंपली लिख दिया एंड अब बारी आता है हमारा password लिखने के लिए। तो password तो हमें यहाँ पर याद नहीं है तो password को यहाँ पर लिखने के लिए हमें क्या करना होगा, देखो यहाँ पर जो हमें ऑप्शन मिल रहा है ना फॉरगेट योर लॉगिन डिटेल्स, तो इसमें आप सिंपली क्लिक करोगे। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से लोडिंग होगा। अब यहाँ पर देखो अगर आपने अपने Instagram को अपने फेसबुक के साथ भी जोड़े हुए हैं तो आप यहाँ पर अपने जो फेसबुक का ऑप्शन मिल रहा है ना, देख पा रहे हो यहाँ पर कंटिन्यू एज जो भी आपका नाम होगा वो नाम यहाँ पर आएगा, तो आप यहाँ पर अपने फेसबुक से भी डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हो। एंड अगर आप ऐसा नहीं हो रहा है आपके साथ तो यहाँ पर आप नेक्स्ट करोगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हो जो कि हमें ऑप्शन मिलता है सेंड ईमेल का एंड एस का और बाकी जो एफ का मैंने अभी बताया। अगर इनमें से किसी भी चीज़ आपके पास नहीं है, मतलब कि आपका ईमेल एड्रेस भी आपके पास नहीं है, आपका जो मोबाइल नंबर है आपने रजिस्टर किया भी है या नहीं भी किया है, तो यहाँ पर कैसे ओटीपी जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखो कंप्लीटली आपके पास ये सारे कुछ भी सिस्टम नहीं है अपने password को निकालने के लिए, अपने password को यहाँ पर दोबारा से रीसेट करने के लिए। तो देखो उसके लिए सिंपली यहाँ पर आपको करना क्या होता है, जैसे आप डायरेक्ट अपने होम स्क्रीन में आ जाना, यहाँ पर आपको फाइंड करना होगा अपने मोबाइल की गूगल जो ऐप मिलता है, सभी लोगों के मोबाइल में होता है ये, आप जाकर डायरेक्ट चेक करोगे। यहाँ पर आपको मिलता है गूगल जो ऐप, उसे यहाँ पर सिंपली ओपन करना, कुछ इस तरीके से ओपन करना है। एंड यहाँ पर आप देख पा रहे हो आपका जो लोगो मिलता है आपके गूगल अकाउंट का लोगो, उसमें सिंपली क्लिक करोगे, यहाँ पर इस तरीके के इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है। देन यहाँ पर आप देख पा रहे हो मैनेज योर गूगल अकाउंट का जो ऑप्शन मिलता है, इसमें सिंपली टैप करोगे, यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे सेटिंग जो है वो ओपन हो जाता है। तो आप यहाँ पर सिंपली थोड़ी सी यहाँ पर देखोगे राइट साइड में यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलता है, बस इसमें आप क्लिक करोगे, ठीक है। एंड यहाँ पर देखो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नीचे आना होगा, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो एक ऑप्शन जो हमें यहाँ पर मिलता है पासवर्ड मैनेजर का, ठीक है। एंड पासवर्ड मैनेजर में आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर मतलब काफ़ी सारी चीज़ों का पासवर्ड यहाँ पर सेव रहता है, जैसे कि मैं आप दिखा देना चाहता हूँ। देखो काफ़ी सारे अकाउंट भी हो गया यहाँ पर सेव। एंड यहाँ पर जैसे हमें Instagram का पासवर्ड चाहिए, यूज़र नेम चाहिए, तो यहाँ पर देख पा रहे हो जो हमारा Instagram डॉट कॉम लिखा हुआ है ना, इस तरीके से आप अपने सर्च करना, यहाँ पर आपको मिल जाता है। ये सिक्योरिटी के लिए है तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट या फिर आपका यूज़ पैटर्न करना होगा अपने मोबाइल के लिए। तो जैसे यहाँ पर मैं इसे ओपन कर रहा हूँ तो देख पा रहे हो यहाँ पर जो भी ईमेल एड्रेस से आपने अपने Instagram को खोला वो ईमेल एड्रेस भी आ जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर आपका जो पासवर्ड भी आ जाता है। पासवर्ड को देखने के लिए आप सिंपली यहाँ पर जो आई का आइकन बनाया है उसमें टैप करोगे, यहाँ पर आपका पासवर्ड भी शो हो जाता है। एंड आपका जो ईमेल एड्रेस या फिर आपने जिस फ़ोन नंबर से भी अपने Instagram को क्रिएट किए होंगे वो यहाँ पर आ जाता है। डायरेक्ट आप यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को कॉपी करके सिंपली आप अपने Instagram में लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। और अगर बाकी आपने इस तरीके से आपका यहाँ पर गूगल अकाउंट में भी नहीं आ रहा है तो इसे आपको सिक्योर करने के लिए अपने गूगल अकाउंट में जरूर से करके रखना चाहिए।
एंड।
अपने पासवर्ड को कैसे अपने गूगल अकाउंट में सेव किया जाता है नहीं पता है तो इस वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस तरह के वीडियोस देखते रहने के लिए।